नमस्कार, Medical Mike में आपका स्वागत है। देश को सर्वाइकल कैंसर के खिलाफ पहली स्वदेशी वैक्सीन मिल गई है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया द्वारा निर्मित ह्यूमन पेपिलोमा वायरस की वैक्सीन को लॉन्च कर दिया है। 24 जनवरी बालिका दिवस के मौके पर अमित शाह ने कहा कि यह वैक्सीन सर्वाइकल कैंसर से लोगों का बचाव करेगी। HPV से बचाव के लिए लॉन्च हुई पहली वैक्सीन। बता दें कि HPV वैक्सीन को बनाने में सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया और केंद्र सरकार के Department of Biotechnology के विशेषज्ञ कई महीनों से जुटे थे। लगभग पाँच महीने पहले उनकी vaccine quadrivalent human papilloma virus vaccine के नाम से तैयार की गई थी। अब HPV वैक्सीन को आधिकारिक तौर पर लॉन्च कर दिया गया है। भारत में बनी यह एक पहली वैक्सीन है। इस वैक्सीन से हो सकता है कैंसर से बचाव। इस स्वदेशी वैक्सीन के जरिए लोग सर्वाइकल कैंसर से बच सकेंगे। सर्वाइकल कैंसर विशेषकर महिलाओं के लिए ज़्यादा घातक होता है। यह महिलाओं में सर्विक्स के सेल्स को इफेक्ट करता है। सर्विक्स यूट्रस के निचला हिस्सा है जो कि वजाइना से ही जुड़ा होता है। कैंसर इस हिस्से के सेल्स को इफेक्ट करता है। यौन रोग है HPV, महिलाओं को होता है खतरा। एक्सपर्ट्स के मुताबिक सर्वाइकल कैंसर के ज़्यादातर मामले ह्यूमन पेपिलोमा वायरस के अलग अलग तरह के स्ट्रेन्स की वजह से होते हैं। HPV एक वैन यौन रोग है जो जननांग में <clears throat> मस्से के रूप में दिखता है, फिर धीरे धीरे यह Cervical Cells को कैंसर सेल्स में बदल देता है। इसलिए HPV वैक्सीन को बालिका दिवस के मौके पर लॉन्च किया गया है। कितने रुपए में मिल सकती है ये वैक्सीन, आइए जानते हैं। इस वैक्सीन की कीमत का अभी खुलासा नहीं हुआ है। इसे मार्केट में उतारने की तैयारी की जा रही है। हालांकि मीडिया रिपोर्ट्स में यह कहा गया है कि यह वैक्सीन सस्ती होगी और इसकी कीमत 200 से 400 रुपये के बीच होगी। ऐसे ही खबरों के लिए देखते रहिए Medical Mike. साथ ही हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।